Hello guys welcome back to another game play video of GTA 5। तो गाइस लास्ट वीडियो में आपने देखा कि मैंने लैम्बोर्गिनी टर्जो चोरी की थी, बट मेरे पीछे काफी सारी पुलिस पड़ गई थी। अब मैं जैसे मर्जी करके पुलिस से पीछा छुड़वा तो आया था, लेकिन आप ये जो साउंड सुन रहे हो ना, यहाँ पे हमारे माइकल के घर में पुलिस ने रेड कर दिया भाई, और वो गोलियों पे गोलियां बरसाई जा रहे हैं। और अभी भाई मैं बाहर निकला ना तो मुझे लग रहा है कि शायद पुलिस वाले मेरा इनकाउंटर भी कर सकते हैं। फिलहाल अभी मेरे साथ अच्छी बात तो यह है कि ट्रेवर भी है, तो मैं ना ऐसा सोच रहा हूँ कि क्यों ना मैं थोड़ा क्लोज जाके इनसे फाइट लूँ, बट मेरे को पता है कि मैं क्लोज गया, जिस हिसाब से आप साउंड सुन रहे हो ना, इतना तेज साउंड आ रहा है गोलियों का, ये भाई मेरे को उड़ा देंगे। लेकिन मैं फिर भी जो है लड़ाई लेने वाला हूँ। भी यार मेरा घर ये पूरा तबाह कर देंगे। अगर हमारे पास देखा जाए, अभी मेरे पास वेपन है थोड़े बहुत, तो अभी मैं ट्रेवर को भी एक गन पकड़ाता हूँ और हम जाने वाले हैं सीधा पुलिस वालों के पास और इनके खोपड़ी खोलने वाले हैं। फिलहाल अभी मेरी जो लैम्बोर्गिनी टेर्जो है वो मैंने बैनी को दे दी थी, क्योंकि ना मैं उसका पेंट चेंज कराने वाला था। अच्छी बात तो यह है कि यार लैम्बोर्गिनी टेर्जो वो घर में नहीं है। और भाई मतलब यार लोकेशन कैसे पता चल गई पुलिस वालों को, मुझे ये नहीं पता, क्योंकि मैं यार एक एक रास्ता पूरा चेक करके घर आया था, पुलिस वालों ने मुझे नहीं देखा था। लेकिन फिर भी भाई गाइस पुलिस को हमारी लोकेशन पता चल चुकी है और अभी माइकल काफी ज्यादा मुश्किलात में है। फिलहाल अभी मैं फटाफट से ट्रेवर को गन पकड़ाता हूँ और इनसे लड़ाई जो है शुरू करता हूँ। चलो गाइस अभी मैंने ट्रेवर को भी ए के फोर्टी सेवन पकड़ा दिया है और गाइस साउंड इतना सारा आ रहा है ना, अब तो भाई हमें इनको भरना ही पड़ेगा, क्योंकि जरा आप चेक करो भाई कितना ही तगड़ा गोलियों से मेरा पूरा घर फोड़ देंगे भाई। भाई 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 इतनी सारे सिक्योरिटी गार्ड्स, ये लो भाई गाड़ियों पे गाड़ियां आई हुई हैं भाई बाहर पुलिस की। और भाई देख रहे हो क्या ही गजब मार रहे हैं भाई। ड्राइवर जल्दी से आ जा भाई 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 एक सेकंड एक सेकंड, ओए ओए भाई माइकल आज भाई पूरा मरने वाला है। अभी एक सेकंड, अभी मैं इनको नहीं छोड़ने वाला। चलो गाइस अभी मैंने अपना लॉन्चर निकाल लिया है और अगर मैं अभी बाहर गया ना तो ये मेरा भरता ऐसा बनाएंगे कि मैंने सोची नहीं होगी। तो अभी फिलहाल मैंने अपने हाथ में लॉन्चर निकाला है और अभी मैं लॉन्चर से इन सबको उड़ाने वाला हूँ। और भाई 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 यहाँ पे भाई बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी है पुलिस वाले हमारे साथ, लेकिन अभी फिलहाल मैं इन सबको उड़ाने वाला हूँ। चलो गाइस अभी बाहर सिक्योरिटी देख रहे हो कितनी सारी हो चुकी है। मतलब भाई ये पुलिस वाले नहीं, पूरे के पूरे स्वेट वाले हैं जो हमारे पीछे पड़ चुके हैं भाई हाथ धो के। लेकिन भाई मुझे ये पता नहीं चल रहा कि मैं पुलिस वालों से कैसे पीछे छुड़वाऊं। और यहाँ पे भाई इतनी सारी सिक्योरिटी गार्ड्स है। अभी फिलहाल मेरे को लग रहा है कि यहाँ पे जितने भी पुलिस वाले थे मैंने उन सबको तो मार दिया है, लेकिन देखो भाई इतनी तगड़ी तगड़ी व्हीकल आई हुई है पुलिस वालों के। लेकिन गाइस अभी ये इतने से सिक्योरिटी गार्ड नहीं होंगे पुलिस वालों के, मुझे लग रहा है कि अभी और भी काफ़ी सारे पुलिस वाले आने वाले हैं हमें मारने के लिए। लेकिन सबसे पहले गाइस हमें ना एक बार लेस्टर को कॉल करके पूछ लेना चाहिए कि अभी हम फिलहाल करें क्या, क्योंकि पुलिस वालों ने तो भाई हमारा हाथ धो के पीछा कर दिया। मतलब कितने दिन से भाई पुलिस हमारा पीछा करने में लगी हुई है। फिलहाल अभी मैं लेस्टर को कॉल लगाता हूँ और इससे प्लान समझता हूँ कि अब हम आगे क्या कर सकते हैं। तो चलो गाइस मेरी यहाँ पे लेस्टर से बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अभी तुम ना बहुत ज़्यादा खतरे में हो और यहाँ पे माइकल का इनकाउंटर हो सकता है, ये हंड्रेड परसेंट लेस्टर कह रहा है। और लेस्टर कह रहा है अगर तुम्हें बचना है तो अभी वो कह रहा है कि फटाफट से उसके घर आ जाओ। मतलब यार यहाँ से लेस्टर के घर जाना काफी मुश्किल जरूर है, बट अब वो कह रहा है कि अगर बचना है तो जल्द से उसके घर आ जाओ, क्योंकि वहां पे जाके वो प्लान बताएगा, उसी हिसाब से जो है हम वहाँ से जो है बचने वाले हैं। फिलहाल गाइस अब मेरे पास और कोई गाड़ी नहीं है तो ऐसा कर तो पुलिस वालों की गाड़ी लेके निकल लेता हूँ सीधा लेस्टर के घर के लिए और देखते हैं भाई लेस्टर क्या प्लान बताने वाला है। तो चलो गाइस अभी मुझे अच्छी बात तो ये लग रही है कि पुलिस वालों ने हमारा पीछा करना छोड़ दिया है, बट नहीं भाई साहब मुझे लगा कि पुलिस वालों ने हमारा पीछा करना छोड़ दिया, बट भाई इधर गाड़ियां चेक करो, पुलिस वालों की फिर आने लग गई हैं। शायद यार मैंने घर से बाहर निकल के गलती कर दी, लेकिन भाई मेरे को बचना था, सेफ तो ये करना ही पड़ना था। और अब भाई मैं क्या करूँ यहाँ से, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। एक तो भाई मेरे पास पुलिस की गाड़ी जरूर है, बट भाई मुझे लग रहा है कि पुलिस वालों को लोकेशन पर चल गई थी और वो शायद बाहर ही खड़े हुए थे कि माइकल जैसी बाहर आएगा वो हमें पेल देंगे। और फिलहाल यहाँ से पुलिस हमारे पीछे फिर पड़ चुकी है, लेकिन अभी यार मुझे जैसे मर्जी करके लेस्टर के घर जाना पड़ेगा अपनी जान छुड़वाने के लिए। लेकिन अगर मैं लेस्टर के घर चला गया और पुलिस वालों ने हमारा वहाँ पे भी पीछा कर लिया तो मेरे घर पे तो रेड पड़ी है, लेकिन साथ साथ लेकिन साथ साथ लेस्टर भी जो है जान से जाएगा। लेकिन अभी फिलहाल मुझे जैसे मर्जी करके लेस्टर के घर जाना होगा बिना पुलिस वालों को पता किए। लेकिन गाइस अभी मेरे पास फाइव स्टार की पुलिस पड़ चुकी है, मतलब भाई माइकल की एकदम रिस्की लाइफ हो चुकी है और अभी भाई कभी भी इनकाउंटर हो सकता है माइकल का। लेकिन अभी मैं फटाफट से अपनी गाड़ी को भगाते हुए जा तो रहा हूँ पूरा लेस्टर के घर पे। फिलहाल गाइस यहाँ पे पुलिस वालों ने मुझे चारों जगह से घेर लिया है और अभी भाई मेरे को पता नहीं चल रहा कि मैं कौन सी जगह पे जाऊँ जहाँ से मेरे से पुलिस पीछे छुड़ जाए। लेकिन भाई पुलिस तो भाई मेरे को लग रहा है कि यहाँ पे एक ऐसी जगह है जहाँ पे मैं आराम से छुप सकता हूँ, बट भाई पुलिस तो यहाँ पे भी आई हुई है। फिलहाल अभी मेरे को ना नीचे वाली साइड एक बहुत तगड़ी जगह पता है, बट भाई नहीं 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 उतर भाई ट्रेवर, यहाँ पे पहले जो है इनका बैंड बजाना पड़ेगा तभी हम यहाँ से निकल पाएंगे, नहीं तो ये हमें नहीं जाने देंगे। फिलहाल अभी मैं यहाँ पे इन सबको मारता हूँ, उसके बाद ही मैं यहाँ से आगे निकलने वाला हूँ, क्योंकि भाई इधर इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। और फिलहाल मुझे यहाँ पे एक टनल लग तो रहा है, अगर इस टनल में मैं छुप जाऊँ थोड़ी देर के लिए तो बढ़िया रहने वाला है, क्योंकि भाई मेरे को लग नहीं रहा कि यहाँ से कोई आने वाला है। ये फिलहाल बहुत ही ज़्यादा मुझे सेफ जगह लग रही है। फिलहाल ट्रैवर भी इधर फटाफट से आ जा, उसके बाद हम जल्दी से जाने वाले हैं यहाँ से। फिलहाल गाइस ट्रैवर भी इधर आ चुके हैं और यहाँ पे ना कुछ दो चार पुलिस वाले और आ रहे हैं। इससे पहले कि इनके और बंदे हैं तो मैं फटाफट से इनको उड़ा देता हूँ। और यहाँ पे फिलहाल मेरे को इन चारों को उड़ाना पड़ेगा और यहाँ पे मेरे को एकदम साइलेंट किल कर दिया है मैंने इन चारों का, ताकि और पुलिस वाले भी यहाँ ना पता चले। और मेरे को लग रहा है कि एकदम सही जगह है यहाँ पे जहाँ पे अभी हम बच सकते हैं, क्योंकि फिलहाल यहाँ पे देखा जाए ना यहाँ पे मेरे को लग नहीं रहा कि कोई भी पुलिस वाला हमारा पीछा कर रहा होगा। लेकिन यार अगर हम यहाँ से बाहर निकले तो पुलिस वाले हमारा फिर जो है ढूंढ लेंगे। तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं लेस्टर को कॉल करके क्या देता हूँ कि लेस्टर इधर आ जाए तो वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, नहीं तो अगर हम यहाँ से फिर बाहर निकले ना तो भाई बहुत ज़्यादा गंदी तबाही होने वाली है। फिलहाल अभी मैं लेस्टर को एक बार दोबारा कॉल लगाता हूँ कि क्या वो इधर आ सकता है, क्योंकि भाई हमारा यहाँ से बाहर निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि अभी बाहर पुलिस के सायरन बज रहे हैं और बाहर निकलते ही पुलिस हमारा जो है सही में गेम खत्म कर सकती है। तो चलो गाइस अभी मेरी लेस्टर से बात हो चुकी है और लेस्टर कह रहा है कि अभी तुम वही रुको, और लेस्टर ना भी मतलब यहाँ पे आने वाला है, क्योंकि पुलिस वालों ने माइकल और ट्रेवर की शक्ल देखी है, लेकिन पुलिस वालों को ये नहीं पता कि लेस्टर भी इनके साथ मिला हुआ है। तो अभी फिलहाल लेस्टर जो है घर से निकल चुका है और लेस्टर कह रहा है कि वो पांच मिनट के अंदर जो है यहाँ पे आता होगा। तो चलो गाइस अभी यहाँ पे जो है लेस्टर भी आ चुका है और भाई साहब लेस्टर ने एकदम सही प्लान बनाया था और यहाँ पे सही वाला लेस्टर इधर आ गया, क्योंकि अभी तक यहाँ पे एक भी पुलिस वाला नहीं है। फिलहाल अभी फटाफट से लेस्टर से बात करता हूँ और देखते हैं कि अभी आगे क्या प्लान बताने वाला है। चलो गाइस अभी मेरे को लेस्टर ने प्लान बता दिया है और लेस्टर कह रहा है कि यहाँ पे तो अभी तो देखा जाए हमारे पास दो काम है। यहाँ तो लेस्टर कह रहा है कि हम लॉस सैंटोस को छोड़ के कहीं दूर चले जाएं और जब तक यहाँ पे जो है मामला ठीक नहीं होता तो हम इधर वापस ना आए। मतलब वो कह रहा है कि अगर लॉस सैंटोस से छोड़ के जाना है, लेस्टर कह रहा है कि तुम पलीटो बे भी जा सकते हो कि वहां पे अभी देखा जाए क्योंकि वहां पे इतनी पुलिस नहीं है जितनी लॉस सैंटोस में लगी हुई है। और लेस्टर एक दूसरा प्लान बता रहा है कि वो जो है थोड़ा रिस्की है बट वो हमें शायद बचा सकता है पुलिस वालों से। तो लेस्टर एक मुझे दूसरा प्लान बता रहा है जो काफी ज्यादा मुश्किल लग रहा है। लेस्टर कह रहा है कि मुझे मिलिट्री बेस जाके वहां से एक टैंक चोरी करना पड़ेगा, टैंक से हम इजीली पुलिस वालों को उड़ा सकते हैं। मतलब भाई मेरे को सेकंड प्लान थोड़ा बहुत रिस्की जरूर लग रहा है। तो लेस्टर कह रहा है कि इससे जो है तुम बच सकते हो। मतलब यार ये काफी मुश्किल है, एक तो वैसे ही हमारे पीछे पुलिस पड़ी हुई है और मैं मिलिट्री बेस के अंदर घुस जाऊं और ये तो भाई और ज्यादा बहुत ज्यादा मुश्किल है। फिलहाल गाइस मैं तो सोच रहा हूँ कि जो सेकंड प्लान है ना मैं उसके साथ नहीं जाने वाला, क्योंकि वो प्लान मुझे लग रहा है कि लेस्टर उससे हमें जल्दी मरवाएगा। तो अभी मेरे को इसका पहले वाला प्लान बढ़िया लगा। लेस्टर कह रहा है कि तुम थोड़े दिनों के लिए प्लीटो बे चले जाओ या हम नॉर्थ यैंकटन भी जा सकते हैं, लेकिन अभी के लिए तो फिलहाल मुझे ऐसा करना चाहिए प्लीटो बे ही चला जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ की सिक्योरिटी ऐसी है कि मैं क्या बताऊं आपको। लेकिन अभी दिक्कत यहाँ पे भी है कि अगर हम माइकल यहाँ से बाहर निकलेगा तो पुलिस वाले तो बाहर ही खड़े हैं, वो माइकल को जिंदा खा जाएंगे। तो इसमें तो लेस्टर कह रहा है कि इसने इस चीज का भी जुगाड़ किया हुआ है। लेस्टर ने ना मतलब किसी भी रैंडम बंदे की ना पूरी कॉस्ट्यूम ली हुई है, बिल्कुल उसकी शक्ल जैसी। मतलब मैं वो कॉस्ट्यूम पहनूंगा ना तो ऐसा लगेगा कि कोई भी वो माइकल नहीं है, वो एक रैंडम बंदा है। मतलब यार लेस्टर फुल प्लान के साथ आया है और लेस्टर कह रहा है कि वो जो है वो अभी लेके आया। तो फटाफट से ऐसा करता हूँ मैं उस कॉस्ट्यूम को पहन लेता हूँ। तो चलो गाइस अभी माइकल जो है फुल रेडी हो चुका है। अभी देखने में लग नहीं रहा कि ये बिल्कुल माइकल है ये, लेकिन ये माइकल है क्योंकि लेस्टर ने फेक कॉस्ट्यूम बना दी थी, जिससे अब पुलिस वालों को बिल्कुल शक नहीं जाएगा। पुलिस वालों को लगेगा कि ये बिल्कुल एक रैंडम स्ट्रेंजर है, लेकिन इसी के अंदर भाई माइकल है। मतलब कॉस्ट्यूम पहनी हुई है और ऊपर से मैंने मास्क भी उस बंदे का लगाया हुआ है। बट अब यहाँ से मतलब ये होगा कि अगर हम जितने भी क्राइम करेंगे ना तो वो बंदा फंस सकता है, लेकिन हम ऐसे क्राइम नहीं करने वाले किसी के बेस पे। तो अभी फिलहाल ये तो बढ़िया है। तो अभी फिलहाल मैं इन कपड़ों को पहन के जा सकता हूँ पलीटो बे में, और यहाँ से मेरे साथ जो है लेस्टर भी जाने वाला है और ट्रेवर भी, क्योंकि अकेला मैं जाऊंगा तो भाई बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। लेकिन लेस्टर कह रहा है कि इस कॉस्ट्यूम में एक दिक्कत है कि ये जो कॉस्ट्यूम है ना चौबीस घंटे के अंदर खराब हो जाएगी। मतलब भाई लेस्टर ने कैसी कॉस्ट्यूम बनाई है, ये कह रहा है कि अगर चौबीस घंटे का टाइम है, चौबीस घंटे में तुम यहाँ से बाहर निकल जाओ, वरना चौबीस घंटे के बाद इस कॉस्ट्यूम का कोई भी असर नहीं होगा और ये कॉस्ट्यूम जो है बिल्कुल पहले की जैसी हो जाएगी, यानी माइकल जो है वो दिखने लग जाएगा। यानी अभी बस मेरे पास चौबीस घंटे का टाइम है, तो अभी फ़िलहाल अभी हमें ना दोनों को चल लेना चाहिए पलीटो पे। फिलहाल अभी फ्रैंकलिन हमारे साथ नहीं है तो कोई बात नहीं, अभी फ़िलहाल हम तीनों ही चलते हैं पलीटो पे। और यहाँ से अभी जो है माइकल थोड़ा बहुत सेफ है, लेकिन हमें चौबीस घंटे के अंदर अंदर पलीटो पे जाना पड़ेगा। तो चलो गाइस अभी हम तीनों रेडी हो चुके हैं पलीटो पे जाने के लिए, और अभी हमारे पास ना सिर्फ चौबीस घंटे का टाइम है। चौबीस घंटे के अंदर अंदर हमें पलीटो पे पहुंचना है, नहीं तो एक कॉस्ट्यूम का असर जो है पूरा खत्म हो जाएगा और माइकल दिखने लग जाएगा। और माइकल दिखने लग गया और अगर हम लॉस सैंटोस में ही रहे तो फिर भाई माइकल का इनकाउंटर पक्का है। तो इसलिए हमें 24 घंटे के अंदर अंदर पलीटो पे पहुंचना पड़ेगा। तो चलो गाइस फिर आज की इस वाली वीडियो का यहीं पे करते हैं हम एंड। वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को जाके लाइक जरूर करना। इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो को जाके लाइक कर देना। एम कर दो पचास लाइक्स का, फिफ्टी लाइक्स आप फटाफट से कंप्लीट करा दो। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी लेके आने वाला हूँ, और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। बाकी मिलूंगा एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।